हेलो दोस्तों, यदि आप CP Plus के वाईफाई कैमरे को यूज कर रहे हैं और इस कैमरे को यदि आप चाहते हैं कि शेयर कर दें किसी दूसरे के भी स्मार्टफोन पर, वो भी देख सकें, तो कैसे आप शेयरिंग करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने इस ऐप पर लॉगिन कर लेना है, ऐप पर आ जाना है। ऐप को ओपन करते ही आपका जो भी device यहाँ पर, जैसे वाईफाई कैमरा हमारा E25A यहाँ पर ऐड है तो उसको दिखा रहा है, कंडीशन भी दिखा रहा है, ऑनलाइन उसकी स्टेटस क्या है, ऑनलाइन है। मीन्स हमारा ये कैमरा ऑनलाइन है, नेटवर्क से कनेक्ट है और इसको जैसे ही हम टच करेंगे ये हमारा चलना शुरू हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर मैं टच करता हूँ, ये हमारा रन कर रहा है, नेटवर्क पर एसेस हो रहा है। ये देखिए रिट्राइविंग वीडियो, और ये वीडियो यहाँ पर आई, करंट एकदम लेटेस्ट डेट है टेन बजकर थर्टी एट मिनट और यहाँ पर वर्किंग इसी टाइम पर चल रहा है, तेरह ग्यारह दो हज़ार बाईस आज की डेट भी चल रही है। अब यहाँ सिंपली हमें करना क्या है, यदि इसको हम शेयरिंग करना चाह रहे हैं, दूसरे के device पर ऐड करना चाह रहे हैं, सपोज हम इसको अपने device पर, अपने स्मार्टफोन पर इसको हमने कनेक्ट कर लिया। अब अपने घर के किसी अदर मेंबर पे भी इसको कनेक्ट करवाना चाह रहे हैं, वो भी इसको देख पाए कहीं भी बाहर रहते हुए, तो कैसे उसको आप कनेक्ट करवाएंगे। तो उसके लिए बहुत सुंदर, बहुत सिंपल सा ऑप्शन है दोस्तों। उसके लिए देखिए आप इस स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे टॉप साइड में राइट कॉर्नर पर थ्री डॉट्स बने हुए हैं। इस थ्री डॉट्स पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करते हैं हमारे सामने कुछ स्क्रीन आएगा। ये देखिए हम जैसे क्लिक किए हमारे सामने सेटिंग का ऑप्शन आ गया। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, यहाँ पर अमेजन इको, गूगल होम, ये सारी चीज़ें सपोर्ट हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमें शेयरिंग करना है, तो शेयरिंग करने के लिए सबसे नीचे देखिए ऑप्शन इसमें दिखा रहा है शेयर device, उसके नीचे device अपडेट का भी है, इसको हम अपडेट भी कर सकते हैं फ्यूचर में, कभी इसका अपडेट करना चाहें और कंपनी यदि इसका अपडेट देती है तो अपडेट भी यहीं से हम बैठे बैठे कर लेंगे थ्रू नेटवर्क। और यहाँ पर शेयर device है तो शेयर device पर हमें जाना है। यहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं एड शेयरिंग, यहाँ पर एड शेयरिंग का ऑप्शन है। तो जिस बंदे का यहाँ पर हम जिसके साथ शेयरिंग करना चाह रहे हैं उसका अकाउंट यहाँ पर हमें मेंशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमें इस वाईफाई कैमरे को ऐड करना है, लेकिन किस पर ऐड करना है, तो यहाँ मांग रहा है हमसे share with the account easy cam plus. इस पर किसी का अकाउंट यदि ऐड है तो उसको हमें यहाँ पर डालना रहेगा। वो किस रीजन का है, यदि इंडिया का है तो इंडिया का हम डालेंगे, वो जहाँ का जिस रीजन का है वहाँ का यहाँ पर डाल देंगे, किसी विदेश का है तो विदेश का डालेंगे, इंडिया डालकर फिर उसका अकाउंट यहाँ पर डालेंगे। अकाउंट का जो भी as a email ID, suppose यहाँ पर मैं कुछ भी ईमेल आईडी मेरा जो भी यहाँ पर रजिस्टर्ड है उसको मैं यहाँ पर दे देता हूँ।
ये हमने दे दिया और डन कर दिया। डन करते ही देखिए शेयर्ड सक्सेस का मैसेज आ गया और यहाँ पर दिखा रहा है इस device को शेयर किया गया इस वाले पर। अब सिंपली उस device में, उस स्मार्टफोन पर जाकर यदि इस ऐप को ओपन करेंगे तो उसको एक नोटिफिकेशन पॉपअप होगा, जिसको क्लिक करते ही ये device तुरंत ऐड का ऑप्शन आ जाएगा, ऐड कर लेगा और उस पर भी स्मार्टफोन आसानी से व्यू हो जाएगा, कंट्रोल कर पाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो पसंद आए प्लीज़ लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, हमें कमेंट अवश्य करिए। और यदि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.